हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। दोस्तों हम बात करने वाले हैं हाल ही में आईसीसी द्वारा स्पिरिट ऑफ Cricket award जो है 2021 के लिए घोषित किया गया था। तो 2021 का ये स्पिरिट ऑफ Cricket award जो है वो न्यूजीलैंड के बल्लेबाज Daryl Mitchell को दिया गया है। Daryl Mitchell जो है वो 2021 के ICC spirit of cricket award के विजेता जो है वो घोषित किए गए हैं। हम इस आर्टिकल में चर्चा करेंगे क्या है आईसीसी का ये स्पिरिट ऑफ Cricket award. ये बहुत ही स्पेशल कैटेगरी अवार्ड है, इसके बारे में बात करेंगे, क्यों Daryl Mitchell को ये अवार्ड दिया गया, इन सभी बातों को विस्तार से समझेंगे। दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, 2022 के यूपीएससी exam को आप टारगेट कर रहे हैं, तो study I Q dot com या study iq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। इन कोर्सेज में एनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत शानदार बनाएं। तो कुछ समय पहले इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी जिसे कहा जाता है, आईसीसी ने 2021 के इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अवार्ड जो है वो घोषित किए, जिसमें एक काफी स्पेशल कैटेगरी अवार्ड होता है स्पिरिट ऑफ Cricket award. तो 2021 में ये स्पिरिट ऑफ Cricket award जो है वो न्यूजीलैंड के बल्लेबाज Daryl Mitchell को दिया गया है। दरअसल स्पिरिट ऑफ Cricket award जो है वो खेल में अच्छा प्रदर्शन करने के बजाय बल्कि क्रिकेट के खेल के दौरान स्पिरिट ऑफ द गेम जो है उसको अपहोल्ड करने के लिए दिया जाता है। यानी कि मैच के दौरान क्रिकेट खेलते समय कोई ऐसा जेस्चर जहां पर स्पिरिट ऑफ क्रिकेट जो है उसको अपहोल्ड किया जाए प्लेयर के द्वारा, इसको जो है spirit of the cricket award कहा जाता है। आईसीसी जो है वो हर साल spirit of the cricket award देती है उन प्लेयर्स को जिन्होंने खेल में अच्छा प्रदर्शन तो किया ही, साथ ही साथ उन्होंने मैच के दौरान क्रिकेट खेलते समय कुछ ऐसा एक्शन किया, कोई ऐसा जेस्चर किया जो क्रिकेट की स्पिरिट को, स्पिरिट ऑफ द गेम को, स्पोर्ट्समैनशिप को जो है वो डिनोट करता है, शो करता है। ऐसे क्रिकेटर्स को ये अवार्ड जो है वो सालाना दिया जाता है और 2021 में ये अवार्ड मिला है न्यूजीलैंड के बल्लेबाज Daryl Mitchell को। दोस्तों क्यों मिला है ऐसा, उन्होंने क्या किया जिससे क्रिकेट की या गेम की स्पिरिट जो है वो अपहोल्ड हुई? शायद आप सभी को याद होगा टी ट्वेंटी विश्व कप 2021, पहला सेमीफाइनल इंग्लैंड बनाम न्यूजीलैंड, एक ऐसा मैच जो दोनों ही टीम्स के लिए डिसाइडिंग फैक्टर था। दोनों में से जो टीम इस मैच को जीतेगी वो टीम फाइनल में पहुंचने वाली थी। आई होप आप सभी ने 2021 का टी ट्वेंटी मुकाबला जो है वो आ, सभी के मुकाबले देखे होंगे, जिसमें पहले सेमीफाइनल में इंग्लैंड और न्यूजीलैंड का मुकाबला हुआ था, जबकि दूसरे सेमीफाइनल में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला हुआ था। पहले सेमीफाइनल की विजेता टीम थी न्यूजीलैंड और दूसरे सेमीफाइनल की विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया थी, जिनका मुकाबला फाइनल में हुआ था और फिर ऑस्ट्रेलिया ने जो है ये वर्ल्ड कप लिफ्ट करा था। इस पहले सेमीफाइनल के दौरान जो इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बनाम खेला जा रहा था, Daryl Mitchell ने अपने खेल से तो सबका दिल जीता ही था, क्योंकि काफी ज्यादा प्रेशर वाला मैच था। लेकिन इस मैच के दौरान कुछ बीच में ऐसा हुआ जिसने Daryl Mitchell को spirit of the cricket award का विजेता बना दिया। वो क्या था वो हम समझेंगे। तो इस हाई प्रेशर मैच में क्या हुआ, एक मोमेंट ऐसा आया जब Daryl Mitchell जो है वो नॉन स्ट्राइकर एंड पे थे और बॉलिंग कर रहे थे इंग्लैंड के आदिल रशीद, स्ट्राइकर एंड पे थे जिमी निशम। आदिल रशीद ने बॉल डाली जिसको जिमी निशम ने हिट करा और एक इजी सिंगल जो है वो लिया जा सकता था, लेकिन जैसे ही जिमी निशम ने बॉल को हिट करा, आदिल रशीद उस बॉल को पकड़ने के लिए आगे बढ़े तो वो जाकर के टकरा गए सीधा Daryl Mitchell के साथ। और Daryl Mitchell जो कि वहां पर इजीली एक सिंगल ले सकते थे, उन्होंने सिंगल लेने से मना कर दिया, क्योंकि आप आदिल रशीद का रास्ता उन्होंने रोक दिया था जब वो बॉल को लेने जा रहे थे। अगर आदिल रशीद के रास्ते में Daryl Mitchell नहीं आते तो हो सकता है सिंगल लेने से पहले ही आदिल रशीद बॉल तक पहुंच जाते, लेकिन आदिल रशीद समय रहते बॉल तक नहीं पहुंच पाए क्योंकि उनके रास्ते में Daryl Mitchell आ गए थे और इस वजह से एक्स्ट्रा टाइम मिल गया Daryl Mitchell को एक सिंगल लेने का, जो कि इस मैच में काफी ज्यादा क्रूशियल था क्योंकि बहुत ही ज्यादा टफ कंपटीशन का मैच जो है वो ये चल रहा था। लेकिन Daryl Mitchell ने सिर्फ इस कारण से सिंगल नहीं लिया क्योंकि उन्हें लगा कि उनके कारण बॉलर का रास्ता रुका था। इसको ICC spirit of the game award के लिए इस मोमेंट को जो है वो चुना गया और Daryl Mitchell को चुना गया। तो ये था ICC spirit of cricket award का विनिंग मोमेंट, जिस क्षण में इस अवार्ड को जीत लिया Daryl Mitchell ने, उसी के साथ में तमाम क्रिकेट प्रेमियों के दिल भी उन्होंने जीत लिए। तो 18वां ओवर चल रहा था, 20 ओवर का पूरा मैच था। न्यूजीलैंड जो है वो 133 रनों पर खेल रही थी 4 विकेट के नुकसान पर, और चेस करना था 166 का लक्ष्य, 166 का टारगेट रखा था। करीब 33 रनों की जरूरत थी और अठारहवां ओवर चल रहा था, पहली बॉल थी। उस दौरान Daryl Mitchell एक बहुत ही शानदार और कंफर्टेबल पार्टनरशिप में थे जेम्स निशम या जिमी निशम के साथ में। आदिल राशिद की ओर से बॉल डाली गई, अठारहवें ओवर की पहली बॉल थी। निशम ने काफी अच्छे ढंग से उस बॉल पे जो है वो शॉट लगाया और वो बॉल जो है उसको पकड़ने के लिए आदिल रशीद आगे बढ़े, लेकिन आदिल रशीद उस बॉल तक नहीं पहुंच पाए क्योंकि उनके रास्ते में Daryl Mitchell आ गए। इस पूरे के पूरे मोमेंट में Daryl Mitchell चाहते तो इजीली एक सिंगल रन ले सकते थे, लेकिन क्योंकि उन्होंने उन्हें लगा कि उन्होंने बॉलर का रास्ता जो है उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया, इस वजह से उन्होंने उस मोमेंट पे सिंगल लेना सही नहीं समझा और उनके इस जेस्चर ने won the hearts of all cricket lovers, सब क्रिकेट प्रेमियों के दिल उन्होंने जीत लिए। He took the call to play with the right spirit in the middle of high pressure chase. एक ऐसा समय जब उच्च दबाव वाला मैच था और उस मैच में स्टेक पर था वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल। हो सकता है ये एक सिंगल ना लेना इस मैच में उनको बहुत ज्यादा भारी पड़ जाता, हालांकि ऐसा हुआ नहीं क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही शानदार पारी खेली और इस मैच को न्यूजीलैंड ने जीत लिया था। लेकिन ये मोमेंट जो है उसने 2021 का ये अवार्ड जो है वो उनको दिला दिया। मैच के बाद मिशेल ने काफी अच्छी बात जो है मिशेल ने Daryl Mitchell द्वारा उन्होंने कही थी। He said the game that we play, we play because we, we love it. हम जो गेम खेलते हैं हम इसलिए खेलते हैं क्योंकि हम इस गेम से प्यार करते हैं। We want to win as much as we can. हम जितना पॉसिबल हो सके उतने मैचेस को जीतना चाहते हैं, but we don't want that to come about from doing things that go against the values of cricket. वो कहते हैं कि हम इस गेम को खेलते हैं, हम इस गेम से प्यार करते हैं और जितने ज्यादा मैचेस हो सके हम क्रिकेट में जीतना चाहते हैं, लेकिन हमें ऐसी जीत नहीं चाहिए जो इस गेम के मूल्यों को, इस क्रिकेट के मूल्यों के खिलाफ हो। गेम की स्पिरिट के, क्रिकेट की वैल्यूज के अगेंस्ट जाकर के हम जीतना नहीं चाहते। और वही चीज उन्होंने काफी क्लियरली प्रेजेंट करी अपने इस जेस्चर में। उनके अनुसार स्पिरिट ऑफ क्रिकेट जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि जब आप अंतरराष्ट्रीय स्तर पे खेल रहे हैं तो आप एक ऐसा प्लेटफॉर्म सेट कर रहे हैं जिसमें आने वाले समय में आने वाली जनरेशन जो है वो आपको सीख करके खेलेंगी, तो उनमें एक स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट, एक स्पिरिट ऑफ द गेम जो है वो इनकलकेट होगी जब वो अपने सामने अपने आइडल प्लेयर्स को इस तरीके से वैल्यूज और मॉरल्स को आगे रख करके स्पिरिट ऑफ गेम के साथ में खेलते हुए देखेंगे। तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट मोमेंट था उनकी लाइफ का भी, इस मैच का भी। और इसी के साथ में Daryl Mitchell जो है वो चौथे न्यूजीलैंड के खिलाड़ी बन गए थे जिनको इस अवार्ड से आईसीसी द्वारा नवाजा गया है। उनसे पहले डैनियल विटोरी, ब्रेंडन मैकेलम और केन विलियमसन, तीन न्यूजीलैंड प्लेयर्स हैं जिन्होंने ये अवार्ड ऑलरेडी जीता है। भारत की अगर हम बात करें तो महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने इस प्रेस्टीजियस अवार्ड को प्राप्त करा है, who have won this prestigious ICC Spirit of the Cricket Award. तो हम यहां पर बात कर रहे थे ICC Spirit of the Cricket Award की। बहुत सारे एग्जाम्स ऐसे हैं जहां पर स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन हमसे पूछे जा सकते हैं, तो वहां पर इस तरीके की चीजें जो है वो कभी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं कि क्यों दिया जाता है ICC Spirit of the Cricket Award, क्या इसके पीछे का रीजन है और किस तरीके से प्लेयर को जो है वो चुना जाता है अवार्ड देने के लिए, और 2021 में न्यूजीलैंड के Daryl Mitchell को अगर ये अवार्ड मिला तो क्यों दिया गया, ये सारी बातों के बारे में हम विस्तार से चर्चा कर रहे थे। आई होप हमको ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ में आया होगा। दोस्तों, अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं 2022 के यूपीएससी एग्जाम को टारगेट करते हुए, study I Q dot com या study iq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स शुरू किया गया है। इस कोर्स में एनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को शानदार बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।